पूरी दुनिया एक तरफ कोरोना वाइरस के कारण जो समस्या पादा हुई है जिंद्गियां बचाने के लिए दुनिया जंग लड़ रही है ऐसी संकट की घड़ी में हिंदुस्तान की भी केंद्र सरकार हो या राजय सरकारे हो सभी डिपार्टमेंट और एक प्रकार से सभी नागरिक ये कोरोना वाइरस की लड़ाई में पिछले दो ढ़ाई महिने से लगे हुए है ऐसे समय साइकलोन का इतना बड़ा संकीर और वो भी सूपर साइकलोन भूती चिंता का विशे था बंगाल जाते जाते वो भुड़ीशा को भी कितना नुक्सान कर पाएका यह हमेशा चिंता का विशे बना रहा लेकिन जिस प्रकार से यहां पर व्यवस्ताएं इंस्टिटूस्टलाई हुई है गाउं तक नागरिकों को क्या करना है ऐसे संकट के समय इसकी भली भाती जानकारी होने के कारण यहां जीवन बचाने में बहुत बड़ी सफलता मिली है और इसके लिए उडिशा के नागरिक उडिशा का प्रशासन और उडिशा के मुख्यमंत्री सिमान नविन बाबू उनकी पूरी टीम अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जब इतनी बड़ी प्राकुरूति आपदा आती है तब संपत्ति का नुकसान तो होता ही है पच्चिम मंगाल की तुल्ना में उडिशा में उतना नुकसान नहीं हुआ है लेकिन जाते जाते भी उपूंच पटक करके तो जाता ही है ऐसे प्रकार का संकट और इसलिए हाउसिंग में, अग्रिकल्चर में, पावर में, कम्मुनिकेशन में, इन्फा सक्कर में जो नुकसान हुआ है तो मैंने आज पूरा डिटेल रिव्यू लिया है राज्य सरकार ने भी विस्तार से मेरे सामने सारी बाते रखी है यहां की सरकार की व्यवस्ता की तरफ से बहुती जल्द उसका अकलन करके रिपोर्ट बारत सरकार को मेलेगी बारत सरकार की टीम भी तत्काल यहां पहुँचेगी और पूरी परिस्तिति का रिव्यू करकर के लंबे समय के लिए रिलीफ हो, रिस्टोर करने की बात हो, रियेबेटिशन की बात हो, इन सारी चीजों को प्रात्विक्ता देते हुए काम आगे बढ़ाये जाएगा लेकिन तत्काल आवश्रक्ता को धानवर रखते हुए भारत सरकार के तरप से 500 करोड रुपिया एडवांस ववस्ता की रुप में देने का हमने निर्णय किया है और बाकी आवश्रक्ता हैं, एक बार कंप्लीट सर्वे होने के बाद, रियेबेलेटेशन की पूरी योजना बनने के बाद, भारत सरकार भी कंदे से कंदा मिला करके और इसा के विकास की यात्रा में और संकर की घड़ी से बाहर निकलने के काम में पूरी तरह मदद करेगा बहुत बहुत धन्यवाद